C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। विज्ञान की ध्वनि पाठ्यपुस्तक, कक्षा आठ।
ऑडियो बुक विज्ञान, कक्षा आठ, अध्याय पाँच, Koyla Aur Petrolium. पृष्ठ छप्पन से पृष्ठ तिरसठ तक। तो आइए अब सुनते हैं अध्याय पाँच, Koyla Aur Petrolium, पृष्ठ छप्पन। Koyla और पेट्रोलियम। हम अपनी मूलभूत आवश्यकताओं के लिए विभिन्न पदार्थों को उपयोग में लाते हैं। इनमें से कुछ प्रकृति में पाए जाते हैं और कुछ का निर्माण मानवीय प्रयासों से किया गया है। क्रियाकलाप पाँच दशमलव एक। अपने दैनिक जीवन में उपयोग में लाए जाने वाले पदार्थों की एक सूची बनाइए और उनका प्राकृतिक तथा मानव निर्मित वर्गों में वर्गीकरण करिए। इस क्रियाकलाप के लिए दो मुख्य शीर्षक दिए गए हैं, प्राकृतिक, मानव निर्मित। इन दोनों शीर्षकों के नीचे खाली कोष्ठ दिए गए हैं। क्या इस सूची में वायु, जल, मृदा और खनिज सम्मिलित हैं? क्योंकि ये सभी प्रकृति द्वारा उपलब्ध कराए जाते हैं। ये प्राकृतिक संसाधन हैं। बूझो ने पूछा, क्या हम अपने सभी प्राकृतिक संसाधनों का निरंतर उपयोग कर सकते हैं? क्या वायु, जल और मृदा मानवीय क्रियाकलापों द्वारा समाप्त हो सकते हैं? जल के बारे में आप कक्षा सात में पढ़ चुके हैं। क्या जल एक असीमित संसाधन है? प्रकृति में विभिन्न संसाधनों की उपलब्धता की दृष्टि से प्राकृतिक संसाधनों को व्यापक रूप से दो वर्गों में बांटा जा सकता है। अक्षय प्राकृतिक संसाधन। ये संसाधन प्रकृति में असीमित मात्रा में उपस्थित हैं और मानवीय क्रियाकलापों से समाप्त होने वाले नहीं हैं। उदाहरण हैं सूर्य का प्रकाश, वायु। समाप्त होने वाले प्राकृतिक संसाधन। प्रकृति में इन स्रोतों की मात्रा सीमित है। ये मानवीय क्रियाकलापों द्वारा समाप्त हो सकते हैं। इन संसाधनों के उदाहरण हैं वन, वन्यजीव, खनिज, कोयला, पेट्रोलियम, Prakritik Gas आदि। क्रियाकलाप पाँच दशमलव दो। ये कक्षा कक्ष हेतु सामूहिक क्रियाकलाप है। कुछ पात्र लीजिए, उन्हें पॉपकॉर्न या मूंगफली या भुने हुए चने या टॉफियों से भरिए।
विद्यार्थियों को सात के समूहों में बांट दीजिए। अब इन समूहों को एक, दो और चार विद्यार्थियों वाले उपसमूहों में बांट दीजिए। उन्हें क्रमशः पहली, दूसरी और तीसरी पीढ़ी के रूप में चिन्हित करिए। ये उपसमूह उपभोक्ताओं को निरूपित करते हैं। पृष्ठ सत्तावन। जनसंख्या में वृद्धि के साथ-साथ दूसरी और तीसरी पीढ़ी में उपभोक्ताओं की संख्या अधिक है। प्रत्येक समूह के लिए मेज पर एक पूरा भरा पात्र रख दीजिए। प्रत्येक समूह की पहली पीढ़ी के उपभोक्ताओं से कहिए कि वे अपने समूह के पात्र से वस्तुओं का उपभोग करें। अब प्रत्येक समूह की दूसरी पीढ़ी को भी वैसा ही करने को कहिए। विद्यार्थियों से कहिए कि वे प्रत्येक पात्र में वस्तुओं की उपलब्धता को ध्यान से देखें। यदि पात्रों में कुछ शेष बचा है तो प्रत्येक समूह की तीसरी पीढ़ी को इसका उपभोग करने के लिए कहिए। अब अंतिम रूप से देखिए कि तीसरी पीढ़ी के सभी उपभोक्ताओं को खाने हेतु कुछ मिला या नहीं। ये भी देखिए कि क्या पात्रों में अब भी कुछ शेष बच गया है। मान लीजिए कि पात्रों के खाद्य पदार्थ कोयले, पेट्रोलियम या Prakritik Gas जैसे समाप्त होने वाले प्राकृतिक संसाधनों को प्रदर्शित करते हैं। प्रत्येक समूह का उपभोग प्रतिरूप भिन्न हो सकता है। क्या किसी समूह की पहली पीढ़ी बहुत अधिक लालची है? हो सकता है कि कुछ समूहों में पहली पीढ़ी आने वाली पीढ़ियों के लिए प्राकृतिक संसाधनों की उपलब्धता के विषय में चिंतित हो। इस अध्याय में हम कोयले, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैसों जैसे कुछ समाप्त होने वाले प्राकृतिक संसाधनों के विषय में अध्ययन करेंगे। इनका निर्माण सजीव प्राणियों के मृत अवशेषों यानी जीवाश्मों से होता है, अतः इन्हें जीवाश्मी Eendhan कहते हैं। पांच दशमलव एक, कोयला। आपने कोयला देखा होगा या इसके बारे में सुना होगा। चित्र पांच दशमलव एक, ये पत्थर जैसा कठोर और काले रंग का होता है। चित्र पांच दशमलव एक, इस चित्र में कोयला दिखाया गया है।
खाना पकाने हेतु उपयोग में आने वाले ईंधनों में कोयला एक है। पहले इसका उपयोग रेल इंजनों को चलाने के लिए भाप बनाने में होता था। इसका उपयोग तापीय शक्ति संयंत्रों में विद्युत उत्पन्न करने हेतु भी किया जाता है। कोयले का उपयोग विभिन्न उद्योगों में Eendhan के रूप में भी किया जाता है। कोयले की कहानी। पहेली ने पूछा, कोयला हमें कहाँ से प्राप्त होता है और यह कैसे बनता है? लगभग 300 मिलियन वर्ष पूर्व पृथ्वी पर निचले जलीय क्षेत्रों में घने वन थे। बाढ़ जैसे प्राकृतिक प्रक्रमों के कारण ये वन मृदा के नीचे दब गए। उनके ऊपर अधिक मृदा जम जाने के कारण वे संपीड़ित हो गए। जैसे जैसे वे गहरे होते गए, उनका ताप भी बढ़ता गया। उच्च दाब और उच्च ताप पर पृथ्वी के भीतर मृत पेड़ पौधे धीरे धीरे कोयले में परिवर्तित हो गए। कोयले में मुख्य रूप से कार्बन होता है। मृत वनस्पति के धीमे प्रक्रम द्वारा कोयले में परिवर्तन को कार्बनीकरण कहते हैं। क्योंकि ये वनस्पति के अवशेषों से बना है, अतः कोयले को Jeewashm Eendhan भी कहते हैं। चित्र पाँच दशमलव दो में एक कोयले की खान को दिखाया गया है। पृष्ठ अट्ठावन। चित्र पाँच दशमलव दो। कोयले की एक खान। वायु में गर्म करने पर कोयला जलता है और मुख्य रूप से कार्बन डाइऑक्साइड गैस उत्पन्न करता है। उद्योग में कोयले के प्रक्रमण द्वारा कुछ उपयोगी उत्पाद प्राप्त किए जाते हैं, जैसे Koke, Koltaar और Koyla-Gas. ए, Koke. ये एक कठोर, सरंध्र और काला पदार्थ है। ये कार्बन का लगभग शुद्ध रूप है। Koke का उपयोग इस्पात के औद्योगिक निर्माण और बहुत सी धातुओं के निष्कर्षण में किया जाता है। बी, Koltaar. ये एक अप्रिय गंध वाला काला गाढ़ा द्रव होता है। चित्र पाँच दशमलव तीन। ये लगभग 200 पदार्थों का मिश्रण होता है। इस पृष्ठ पर बाईं ओर नीचे चित्र पाँच दशमलव तीन दिखाया गया है।
ये Koltaar है। Koltaar से प्राप्त उत्पादों का उपयोग प्रारंभिक पदार्थों के रूप में दैनिक जीवन में काम आने वाले विभिन्न पदार्थों के औद्योगिक निर्माण में तथा उद्योगों जैसे संश्लेषित रंग, औषधि, विस्फोटक, सुगंध, प्लास्टिक, पेंट, फोटोग्राफिक सामग्री, छत निर्माण सामग्री आदि में होता है। रोचक तथ्य है कि मौत और अन्य कीटों को भगाने हेतु प्रयोग में लाई जाने वाली नेफ्थलीन की गोलियाँ भी Koltaar से प्राप्त की जाती हैं। इस पृष्ठ पर बीच में पीले रंग के बक्से में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। आजकल पक्की सड़कों के निर्माण में Koltaar के स्थान पर एक पेट्रोलियम उत्पाद बिटुमेन का प्रयोग किया जाता है। सी। Koyla-Gas. कोयले के प्रक्रमण द्वारा Koke बनाते समय Koyla-Gas प्राप्त होती है। ये कोयला प्रक्रमण संयंत्रों के निकट स्थापित बहुत से उद्योगों में Eendhan के रूप में उपयोग की जाती है। इस पृष्ठ पर सबसे नीचे पीले रंग के कोष्ठ में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। लंदन में 1810 में तथा न्यूयॉर्क में 1820 के आसपास Koyla-Gas का उपयोग प्रथम बार सड़कों पर रोशनी के लिए किया गया था। आजकल इसका उपयोग रोशनी के बजाय ऊष्मा के स्रोत के रूप में किया जाता है। पृष्ठ उनसठ। पांच दशमलव दो, पेट्रोलियम। आप जानते हैं कि Eendhan के रूप में पेट्रोल का उपयोग हल्के स्वचालित वाहनों जैसे मोटरसाइकिलों, स्कूटरों और कारों में होता है। भारी मोटर वाहनों जैसे ट्रकों और ट्रैक्टरों को चलाने के लिए डीजल काम आता है। ये Eendhan प्राकृतिक स्रोत से प्राप्त होते हैं, जिसे पेट्रोलियम कहते हैं। पेट्रोलियम शब्द की उत्पत्ति पेट्रा यानी चट्टान एवं ओलियम यानी तेल से हुई है, क्योंकि ये जमीन के नीचे की चट्टानों के मध्य से निकाला जाता है। चित्र पांच दशमलव चार। क्या आप जानते हैं कि पेट्रोलियम कैसे बनता है? पेट्रोलियम का निर्माण समुद्र में रहने वाले जीवों से हुआ। जब ये जीव मृत हुए, इनके शरीर समुद्र के पेंदे में जाकर जम गए और फिर रेत तथा मिट्टी की तहों द्वारा ढक गए। लाखों वर्षों में वायु की अनुपस्थिति, उच्च ताप और उच्च दाब ने मृत जीवों को पेट्रोलियम और Prakritik Gas में परिवर्तित कर दिया।
चित्र पाँच दशमलव चार देखिए, जो पेट्रोलियम और Prakritik Gas के भंडारों को दर्शाता है। आप देख सकते हैं कि पेट्रोलियम तेल और गैस की परत जल की परत के ऊपर है। ऐसा क्यों है? याद करिए कि तेल और गैस जल से हल्के होते हैं और इसमें मिश्रित नहीं होते। इस पृष्ठ पर पीले रंग के बक्से में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। विश्व का पहला तेल का कुआँ पेंसिल्वेनिया, अमेरिका में अठारह सौ उनसठ में प्रवेधित यानी ड्रिल किया गया था। आठ वर्ष बाद अठारह सौ सड़सठ में असम के माकुम नामक स्थान पर तेल का पता चला। भारत में तेल असम, गुजरात, बॉम्बे हाई और गोदावरी तथा कृष्णा नदियों के बेसिन में पाया जाता है। इस पृष्ठ पर नीचे चित्र पाँच दशमलव चार दर्शाया गया है। इस चित्र में पेट्रोलियम तथा Prakritik Gas के भंडार दिखाए गए हैं। आप देख सकते हैं कि चित्र में सबसे ऊपर तेल के कुएँ बने हैं। उसके नीचे अप्रवेश्य चट्टान है और उसके नीचे गैस है। गैस के नीचे तेल है और तेल के नीचे जल और जल के नीचे तेलाशय चट्टान है। पेट्रोलियम का परिष्करण। पेट्रोलियम गहरे रंग का तेलीय द्रव है। इसकी गंध अप्रिय होती है। ये विभिन्न संघटकों जैसे पेट्रोलियम गैस, पेट्रोल, डीजल, स्नेहक तेल, पैराफिन मोम आदि का मिश्रण होता है। पृष्ठ साठ। पेट्रोलियम के विभिन्न संघटकों या प्रभाजों को पृथक करने का प्रक्रम परिष्करण कहलाता है। ये कार्य Petrolium Parishkarni में संपादित किया जाता है। चित्र पाँच दशमलव पाँच। ये चित्र Petrolium Parishkarni का है। पेट्रोलियम के विभिन्न संघटक और उनके उपयोग सारणी पाँच दशमलव एक में दिए गए हैं। इस पृष्ठ पर पीले रंग के बक्से में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। पेट्रोलियम और Prakritik Gas से अनेक उपयोगी पदार्थ प्राप्त किए जाते हैं। इन्हें पेट्रो रसायन कहते हैं। इनका उपयोग अपमार्जक, रेशे, पॉलिएस्टर, नायलॉन, एक्रेलिक आदि, पॉलीथीन और अन्य मानव निर्मित प्लास्टिक आदि के औद्योगिक निर्माण में किया जाता है। Prakritik Gas से प्राप्त हाइड्रोजन गैस का उपयोग उर्वरकों, यूरिया के उत्पादन हेतु किया जाता है।
अपने बहुत अधिक व्यावसायिक महत्व के कारण पेट्रोलियम को काला सोना भी कहते हैं। पाँच दशमलव तीन, Prakritik Gas. Prakritik Gas एक बहुत महत्वपूर्ण Jeewashm Eendhan है, क्योंकि इसका परिवहन पाइपों द्वारा सरलतापूर्वक हो जाता है। Prakritik Gas को उच्च दाब पर संपीड़ित Prakritik Gas सीएनजी के रूप में भंडारित किया जाता है। सीएनजी का उपयोग ऊर्जा उत्पादन हेतु किया जाता है। अब इसका उपयोग परिवहन वाहनों में Eendhan के रूप में किया जा रहा है, क्योंकि ये कम प्रदूषणकारी है। ये एक स्वच्छ Eendhan है। सीएनजी का अधिक लाभ ये है कि इसे घरों और कारखानों में सीधा जलाया जा सकता है, जहाँ इसकी आपूर्ति पाइपों के माध्यम से की जा सकती है। पाइपलाइनों का ऐसा जाल बड़ोदरा, गुजरात, दिल्ली के कुछ भागों और अन्य स्थानों पर उपलब्ध है। इस पृष्ठ पर सबसे नीचे सारणी पाँच दशमलव एक दिखाई गई है। सारणी पाँच दशमलव एक, पेट्रोलियम के विभिन्न संघटक और उनके उपयोग। इस सारणी के तीन मुख्य शीर्षक हैं, क्रम संख्या, पेट्रोलियम के संघटक, उपयोग। क्रम संख्या एक, द्रवित पेट्रोलियम गैस, एलपीजी। इसका घरों और उद्योगों में Eendhan के रूप में उपयोग किया जाता है। क्रम संख्या दो, पेट्रोल। इसका मोटर Eendhan शुष्क धुलाई के लिए विलायक के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। क्रम संख्या तीन, मिट्टी का तेल। इसका उपयोग स्टोव, लैंप और जेट वायुयान के लिए Eendhan के रूप में किया जाता है। क्रम संख्या चार, डीजल। इसका उपयोग भारी मोटर वाहनों और विद्युत जनित्रों के लिए Eendhan के रूप में किया जाता है। क्रम संख्या पाँच, स्नेहक तेल। इसका उपयोग स्नेहन के लिए किया जाता है। क्रम संख्या छह, पैराफिन मोम। इसका उपयोग मरहम, मोमबत्ती, वैसलीन आदि में किया जाता है। क्रम संख्या सात, बिटुमेन। इसका उपयोग पेंट व सड़क निर्माण में किया जाता है। पृष्ठ इकसठ। Prakritik Gas का उपयोग प्रारंभिक पदार्थ के रूप में बहुत से रसायनों और उर्वरकों के औद्योगिक निर्माण में किया जाता है। भारत में Prakritik Gas के विशाल भंडार हैं। हमारे देश में Prakritik Gas त्रिपुरा, राजस्थान, महाराष्ट्र और कृष्णा गोदावरी डेल्टा में पाई जाती है।
बूझो ने पूछा, क्या प्रयोगशाला में मृत जीवों से कोयला, पेट्रोलियम और Prakritik Gas बनाई जा सकती है? पहेली ने कहा, नहीं, इनका बनना एक बहुत धीमा प्रक्रम है और इनके बनने की परिस्थितियाँ प्रयोगशाला में उत्पन्न नहीं की जा सकती। पांच दशमलव चार। कुछ प्राकृतिक संसाधन सीमित हैं। आपने इस अध्याय के प्रारंभ में पढ़ा है कि कुछ प्राकृतिक संसाधन जैसे Jeewashm Eendhan, वन, खनिज आदि समाप्त होने वाले होते हैं। आप जानते हैं कि कोयला और पेट्रोलियम Jeewashm Eendhan है। मृत जीवों के Eendhan में परिवर्तन के लिए लाखों वर्ष का समय लग जाता है। दूसरी ओर इनके ज्ञात भंडार कुछ सौ वर्ष और चलने वाले हैं। इसके अतिरिक्त इन ईंधनों का जलना वायु प्रदूषण का प्रमुख कारण है। इनका संबंध विश्व उष्णन से भी है। अतः ये आवश्यक है कि हम इन ईंधनों का उपयोग तभी करें जब नितांत आवश्यक हो। इसके परिणाम स्वरूप पर्यावरण बेहतर बनेगा, विश्व उष्णन का खतरा कम रहेगा और ईंधनों की उपलब्धता लंबे समय तक होगी। भारत में पेट्रोलियम संरक्षण अनुसंधान संघ पीसीआरए लोगों को सलाह देती है कि गाड़ी चलाते समय किस प्रकार पेट्रोल डीजल बचाएं। उनके गुर हैं, जहां तक संभव हो गाड़ी समान और मध्यम गति से चलाइए। यातायात लाइटों पर अथवा जहां आपको प्रतीक्षा करनी हो गाड़ी का इंजन बंद कर दीजिए। टायरों का दाब सही रखिए और गाड़ी का नियमित रखरखाव सुनिश्चित कीजिए। पृष्ठ बासठ। प्रमुख शब्द कोयला, Koyla-Gas, Koltaar, Koke, Jeewashm Eendhan, Prakritik Gas, petroleum, petroleum Parishkarni. आपने क्या सीखा? कोयला, पेट्रोलियम और Prakritik Gas Jeewashm Eendhan हैं। Jeewashm Eendhan का निर्माण सजीवों के मृत अवशेषों से लाखों वर्ष पूर्व हुआ था। Jeewashm Eendhan समाप्त होने वाले संसाधन हैं। Koke, Koltaar और Koyla-Gas कोयले से प्राप्त उत्पाद हैं। पेट्रोलियम के परिष्करण से पेट्रोलियम गैस, पेट्रोल, डीजल, मिट्टी का तेल, पैराफिन मोम, स्नेहक तेल आदि प्राप्त होते हैं। कोयले और पेट्रोलियम के संसाधन सीमित हैं। हमें इनका न्यायोचित उपयोग करना चाहिए।
अभ्यास एक, सीएनजी और एलपीजी का Eendhan के रूप में उपयोग करने के क्या लाभ हैं? दो, पेट्रोलियम का कौन सा उत्पाद सड़क निर्माण हेतु उपयोग में लाया जाता है? तीन, वर्णन कीजिए मृत वनस्पति से कोयला किस प्रकार बनता है? ये प्रक्रम क्या कहलाता है? चार, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। क, रिक्त स्थान तथा रिक्त स्थान Jeewashm Eendhan हैं। ख, पेट्रोलियम के विभिन्न संघटकों को पृथक करने का प्रक्रम रिक्त स्थान कहलाता है। ग, वाहनों के लिए सबसे कम प्रदूषक Eendhan रिक्त स्थान है। पाँच, इन कथनों के सामने सत्य असत्य लिखिए। क, Jeewashm Eendhan प्रयोगशाला में बनाए जा सकते हैं। सत्य या असत्य। ख, पेट्रोल की अपेक्षा सीएनजी अधिक प्रदूषक Eendhan है। सत्य या असत्य। ग, Koke कार्बन का लगभग शुद्ध रूप है। सत्य या असत्य। घ, Koltaar विभिन्न पदार्थों का मिश्रण है। सत्य या असत्य। ड, मिट्टी का तेल एक Jeewashm Eendhan नहीं है। सत्य या असत्य। छह, समझाइए Jeewashm Eendhan समाप्त होने वाले प्राकृतिक संसाधन क्यों हैं? सात, Koke के अभिलक्षणों और उपयोगों का वर्णन कीजिए। आठ, पेट्रोलियम निर्माण के प्रक्रम को समझाइए। पृष्ठ तिरसठ। नौ, इस सारणी में 1991 से उन्नीस सौ सत्तानवे तक भारत में विद्युत की कुल कमी को दिखाया गया है। इन आंकड़ों को ग्राफ द्वारा आलेखित करिए। वर्ष में कमी प्रतिशतता को y अक्ष पर तथा वर्ष को x अक्ष पर आलेखित करिए। इस सारणी में तीन शीर्षक दिए गए हैं: क्रम संख्या, वर्ष, कमी प्रतिशत में। क्रम संख्या एक, वर्ष 2004, 7.8 प्रतिशत कमी। क्रम संख्या दो, वर्ष 2005, 8.6 प्रतिशत कमी। क्रम संख्या तीन, वर्ष 2006, 9 प्रतिशत कमी।
क्रम संख्या चार, वर्ष 2007, 9.5 प्रतिशत कमी। क्रम संख्या पाँच, वर्ष 2008, 9.9 प्रतिशत कमी। क्रम संख्या छह, वर्ष 2009, 11.2 प्रतिशत कमी। क्रम संख्या सात, वर्ष 2010, 10 प्रतिशत कमी। विस्तारित अधिगम, क्रियाकलाप एवं परियोजनाएँ। एक, भारत का एक रूपरेखा मानचित्र लीजिए। मानचित्र में वे स्थान चिन्हित करिए जहाँ कोयला, पेट्रोलियम और Prakritik Gas पाए जाते हैं। उन स्थानों को दिखाइए जहाँ Petrolium परिष्करणियाँ स्थापित हैं। दो, अपने पड़ोस में किन्हीं पाँच परिवारों का चयन करिए। पता लगाइए कि उनका ऊर्जा उपभोग Koyla, गैस, विद्युत, पेट्रोल, मिट्टी का तेल पिछले पाँच वर्षों में बढ़ा है या कम हुआ है। ये भी पता लगाइए कि ऊर्जा बचत हेतु उन्होंने क्या उपाय किए हैं। तीन, भारत में प्रमुख तापीय शक्ति संयंत्रों के स्थानों का पता लगाइए। उनके इन स्थानों पर स्थापित किए जाने के संभावित कारण क्या हैं? अधिक जानकारी के लिए इन वेबसाइट को देखें। www.energyarchive.ca.gov, web.ccsd.k12.wy.us। इसी के साथ 18 अध्यायों की इस पुस्तक का अध्याय पाँच यहाँ समाप्त हुआ। वाचक बाबला कोछड़।
अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनि पाठ्य पुस्तक तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक मयंक कुमार, निर्माण सहयोग अमित कुमार, निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.